एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Shashi with biology shiksha में। तो बच्चों, आज के इस नए वीडियो में आप सभी का प्यार भरा स्वागत है। ठीक है, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सुपर क्लास सेकंड Tetrapoda के बारे में। इसके पिछले के वीडियो में हमने बताया था आपको सुपर क्लास फर्स्ट पाइसेस, ठीक है, जो कि आपका, जिसमें आप सभी टाइप की आप मछलियों के बारे में स्टडी करते हैं, सभी फिशेस के बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है, जो कि आपका पाइसेस था Division 2nd Gnathostomata के अंतर्गत, मतलब जिसके माउथ में जॉ पाया जाता है, ठीक है। और Division 2nd Gnathostomata में आप जो है सुपर क्लास फर्स्ट पढ़े पाइसेस, जो कि पिछले वीडियो में हम आपको अच्छे से डिटेल में उसको बता चुके हैं, ठीक है। इसके बाद आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सुपर क्लास सेकंड Tetrapoda, ठीक है। तो जो बच्चे नए हैं इस चैनल पर, वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, और कोई भी अगर आपके पास क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में जा करके हमें क्वेश्चन बता सकते हैं। और साथ ही साथ आप जो है सब्सक्राइब करने के बाद नीचे लगे बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, यहाँ पर अगले सुपर क्लास की तरफ चलते हैं। तो सुपर क्लास हमारा नेक्स्ट है Tetrapoda, ठीक है। जो बच्चे नए हैं, जो इस वीडियो, जो Classification of chordata को नहीं पढ़ पाए हैं, वो जो है हमारे पिछली वीडियो को, सभी वीडियो को देख लेंगे, उनको जो है Classification of chordata का, आप लोग को Chordata classification अच्छे से समझ में आ जाएगा, जो बच्चे नए हैं, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सुपर क्लास सेकंड है हमारा Tetrapoda, सुपर क्लास सेकंड है हमारा Tetrapoda. हाँ, इस टॉपिक को ध्यान से सुनेंगे क्योंकि ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन जो है आपको मिल सकते हैं। बस आप लोग ध्यान से सुनते जाइए, आराम से सुनते जाइए, बस आ, कोई चीज़ यहाँ पर मिस मत करिए, पूरे वीडियो को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि आपके अंत, वीडियो के अंत तक आपको बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सामने देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। ये हमारा सुपर क्लास सेकंड Tetrapoda है, सुपर क्लास सेकंड हमारा Tetrapoda है, जिसमें जो है आपका क्लास फर्स्ट एम्फीबिया आ जाएगा। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा, यहाँ से भी आपका क्वेश्चन आ जाता है। इसके बाद फिर हमारा क्लास सेकंड reptilia है, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी हमारा जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ से भी क्वेश्चन आपके बनते हैं। अगला हमारा क्लास थर्ड है एव्स, जिसमें आप जो है बर्ड्स के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक है, तो ये भी हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है वेरी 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 इंपॉर्टेंट आपका मैमेलिया है, यहाँ पर क्लास फोर्थ है जो कि Tetrapoda के अंतर्गत आता है, ठीक है, तो ये भी जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Tetrapoda का मीनिंग आप लोग समझ लीजिए, अभी डिटेल में भी बताएंगे, ठीक है। टेट्रा मतलब क्या होता है यहाँ पर, चार, पोडा मतलब होता है फुट, यानी पैर की बात किया जा रहा है। ऐसे एनिमल्स जिनकी बॉडी में या जि, जिसमें जो है चार पैर या चार जो है जो है जिसमें लिम्स जो है जनरेट हो जाते हैं या लिम्स बन जाते हैं। एज एनिमल को हम जो है Tetrapoda के अंतर्गत रखते हैं। जैसे कि आप मैमेलिया में अगर हम देखेंगे तो जैसे ह्यूमन बींग्स की ही केस कर, की बात कर लिया जाए तो ह्यूमन बींग्स में क्या होते हैं जो वहाँ पर आपके आगे के दो दो जो ऑर्गन हैं जिन्हें हम हैंड कह रहे हैं, ठीक है, जो कि फोर लिम्ब है आपका, ये जो है हमारे काम करने के लिए यूज करते हैं ये जितने भी ह्यूमन बींग्स होते हैं। और जो इनके जो हिंड लिम्ब है उसका जो है यूज ये जो है चलने में करते हैं या एक स्थान से दूसरे स्थान पर ये जाने में करते हैं। अगर हम बात करें तो कुछ ऐसे मैमल्स होते हैं जो कि अपने फोर लिम्ब हिंड लिम्ब दोनों का यूज जो है ये चलने के लिए करते हैं, दौड़ने के लिए करते हैं, अपने प्रोटेक्शन के लिए करते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर। तो Tetrapoda के बारे में आप होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। यहाँ reptilia के केस की बात करें तो आप जैसे लिजार्ड की बात कर लेते हैं या फिर क्रोकोडाइल की अगर देख लीजिए तो इसमें जो है हिंड लिम्ब फोर लिम्ब जो है ये चलने के लिए और स्विमिंग करने के लिए ये सब चीज़ों, इन सभी चीज़ों में ये अपने फोर लिम्ब और हिंड लिम्ब का यानी कि टेट्रापोड यानी कि जो चारों पैरों का यूज ये जो है चलने के लिए करते हैं, ठीक है। अब आप लोग को ये चीज़ समझ में आया। Amphibia की अगर आप फ्रॉग के केस की अगर बात कर ले तो फ्रॉग भी आप सभी लोगों ने देखा होगा, ऐसा नहीं है कि किसी ने नहीं देखा होगा, ठीक है। तो जो है Amphibia में फ्रॉग की अगर बात करें तो फ्रॉग में भी आप देख सकते हैं हिंड लिम्ब फोर लिम्ब जो है ये चलने के लिए, कूदने के लिए, जंपिंग करने के लिए, अपने प्रोटेक्शन के लिए अपना यूज करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को अब समझ में आ गया होगा I hope, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। अब एक एक करके एक एक करके यहाँ पर सभी क्लासेस के बारे में आपको डिटेल स्टडी करवाएंगे और सभी क्लास से कौन-कौन से क्वेश्चन बनने की संभावना है वो भी हम आपको यहाँ पर विद एग्जाम्पल के साथ बताएंगे। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। बढ़ते हैं आगे, क्लास को अब, अब समझाते हैं आप लोग को। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Tetrapoda लिखा हुआ है। यहाँ मीनिंग भी हमने बताया है कि Tetrapoda का मीनिंग क्या होता है। Tetrapoda का जो मीनिंग होता है ये ग्रीक, Tetrapoda जो है ग्रीक वर्ड के टेट्रा मीन्स होता है फोर एंड पोडोस मीन्स होता है फुट, ठीक है। तो ऐसे एनिमल्स जिनकी, जिनके पास जो है फुट की संख्या कितनी होती है, चार होती है, ठीक है। अब चाहे वो चलने के लिए उसका यूज करें फुट का, चाहे आप उसे जो है किसी काम को करने के लिए यूज करें, ठीक है। तो ऐसे एनिमल्स जिसमें जो है फुट की संख्या कितनी होती है, चार होती है, ऐसे एनिमल्स को हम Tetrapoda के अंतर्गत रखते हैं। I hope आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं अगले कैरेक्टर की अगर हम बात करें तो जो है अगला कैरेक्टर क्या होगा Tetrapoda के और क्या इसमें हो सकते हैं। लैंड वर्टिब्रेट्स, आप सभी जानते हैं कि लैंड वर्टिब्रेट्स यानी कि ये लैंड पर भी ये लैंड पर ये पाए जाते हैं with two pairs of pentadactyl limbs. Pentadactyl कहने का मतलब क्या है कि उसमें जो पैर होंगे, पैर में जो है पांच इस तरीके से टू एज होंगे।
ये one two three four and five इस तरीके से यहाँ पर इनकी बॉडी में पेंटाडेक्टाइल लिम्स पाए जाएंगे, ठीक है, पेंटाडेक्टाइल लिम्स पाए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इनको हम लैंड वर्टिब्रेट्स बोलते हैं with two pairs of pentadactyl limbs. ये चीज़ आप याद रखेंगे क्योंकि ये आपका ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। टू पेयर्स ऑफ जो भी Tetrapoda के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स होते हैं उसमें लिम्स कैसे होते हैं, टू पेयर होते हैं। कहने का मतलब क्या है, संख्या कितनी होगी, चार होगी, ठीक है, यानी हिंड लिम्ब और फोर लिम्ब, यानी आगे के, जो पीछे के पैर और आगे के पैर, ठीक है। तो दो पेयर, टू, दो पेयर होंगे पेंटाडेक्टाइल लिम्स। पेंटाडेक्टाइल कहने का मतलब उनके लिम्स में जो होंगे इस तरीके से यहाँ पर चार उंगलियां होंगी, ठीक है। Confined to confined skin with lungs. और भी क्या बात कर लेते हैं यहाँ पर कि जो इनकी स्किन होगी, स्किन तो होंगे ही होंगे और साथ ही साथ जो है इसमें लंग्स भी जो है काफ़ी डेवलप कंडीशन में आपको देखने को मिलेंगे। तो जितने भी Tetrapoda के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स होते हैं उनको हम लैंड वर्टिब्रेट्स कहते हैं। और इन लैंड वर्टिब्रेट्स में क्या होते हैं, दो पेयर जो है आपके पेंटाडेक्टाइल लिम्स पाए जाते हैं, कन्फाइंड स्किन विद लंग्स, और जो है इसमें लंग्स जो है काफ़ी डेवलप कंडीशन में आपको देखने को मिलेंगे। I hope आप लोग को Tetrapoda के बारे में अच्छे से समझ में आ जा आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर Tetrapoda के तीन चार क्लासेज हमने आपको देख बताया कि इसमें चार क्लासेस कौन कौन से हो सकते हैं, कौन कौन से होते हैं। एम्फीबिया क्लास फर्स्ट हो गया, क्लास सेकंड आपका Reptilia है, क्लास थर्ड आपका है एव्स एंड क्लास फोर्थ है आपका मैमेलिया है। तो चलिए आप सभी क्लासेस के बारे में एक एक करके यहाँ पर डिटेल स्टडी कर लेते हैं, ठीक है। क्लास फर्स्ट है हमारा यहाँ पर एम्फीबिया, ठीक है। चलिए पहले अब मीनिंग समझ लेते हैं क्योंकि सभी जगहों पर हम मीनिंग बताएंगे, उसी मीनिंग से क्वेश्चन उठते हैं। अभी पिछले पेपर में यहाँ पर एम्फीबिया के बारे में पूछा, जिसमें एग्जाम्पल आपको फ्रॉग पूछा था, सॉरी अरे स्नेल के बारे में पूछा था कि स्नेल जो होता है मतलब कि जो घोल घोंघा होता है जिसे हम पाइला भी कहते हैं, एप्पल स्नेल भी बोलते हैं उसको। तो जो स्नेल होता है, अब पिछले अभी TGT का जो पेपर हुआ उसमें क्वेश्चन आया था एम्फीबिया से रिलेटेड। तो एम्फीबिया का क्वेश्चन आप लोग ध्यान से सुनेंगे कि एम्फी मतलब होता है बोथ, ठीक है। वहाँ पर जो है आपका स्नेल तो पूछा गया था, लेकिन यहाँ पर एग्जाम्पल आपको कई देखने को मिलेंगे, स्नेल भी हो सकता है, फ्रॉग भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर एम्फीबिया का मतलब पहले समझ, जब इसका मीनिंग आप समझ जाएंगे ना तो आसानी से आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। एम्फी मीन्स होता है बोथ, बायोस मीन्स होता है लाइफ, यानी ऐसे एनिमल्स जिनकी लाइफ दो जगहों पर कंप्लीट होती है या दो जगहों पर ये रहने के लिए कैपेबल होते हैं, इनके पास कैपेसिटी होती है, ठीक है।
तो एम्फीबिया का मतलब क्या हुआ? ऐसे एनिमल्स जिनकी लाइफ, जिनका जीवन दो जगहों पर कंप्लीट होता है, दो जगहों पर ये रह सकते हैं। अब दो जगह कौन कौन सकता है? एयर की बात तो नहीं कर सकते हैं यहाँ पर, वो टेरेस्ट्रियल फॉर्म में रह सकते हैं और वो एक्वेटिक फॉर्म में रह सकते हैं, दोनों जगहों पर ये जो है जीवित रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एम्फीबिया कहने का मतलब ऐसे एनिमल्स जो जल में भी रहे और जो स्थल पर भी रहे, ठीक है, ऐसे एनिमल को हम एम्फीबिया के अंतर्गत रखते हैं। तो बहुत सारे एनिमल्स को आपने देखा होगा, जो गांव वाले बच्चे होंगे वो तो सभी लोग जानते होंगे, क्योंकि उनके पास जब बारिश का मौसम होता है तो वो अक्सर कर तालाबों के पास या खेत के पास वो जाते रहते हैं, तो उनको आसानी से देखने को मिल जाएगा, तो अच्छे से समझ जाएंगे। कोई बात नहीं, अगर कोई शहर का है तो वो भी आप समझ जाएंगे, क्योंकि अच्छे से आपको समझा रहे हैं। तो ऐसे एनिमल्स जिनकी जिनकी लाइफ जो है दो जगहों पर कंप्लीट होती है, दो जगहों पर ये रहने के लिए कैपेबल होते हैं, ठीक है, तो ऐसे एनिमल को हम एम्फीबिया के अंतर्गत रखते हैं। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया था कि स्नेल जो है एम्फीबियन एनिमल्स है कि नहीं है, तो स्नेल जो है आपका एम्फीबियन एनिमल्स है, क्योंकि ये वाटर में भी रह सकता है और ये जो है टेरेस्ट्रियल फॉर्म में भी रह सकता है, ठीक है। इसके बाद अगले क्वेश्चन, अगले अगले हम यहाँ पर कैरेक्टर की बात करें एम्फीबिया का, तो लार्वल स्टेज यूजुअली एक्वेटिक। यहाँ पर ये एक चीज इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो एम्फीबिया के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स होते हैं उनकी जो लार्वल लाइफ होती है, तो एक लाइफ यहाँ पर हो गई आपकी, ठीक, एंड ब्रीथ बाय गिल्स, और ये ब्रीदिंग किससे करते हैं? गिल्स से करते हैं, ठीक है। और अगर जो इनका मैक्स जितने भी लार्वल कंडीशन होंगे एम्फीबिया के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स जो होंगे उसमें जो लार्वल कंडीशन होता है वो एक्वेटिक फॉर्म में ही डेवलप होता है। देन एक्वेटिक फॉर्म के बाद ये जब एडल्ट कंडीशन में हो जाते आ जाते हैं या एडल्ट में कन्वर्ट होते हैं, तो ये जो है लार्वल से एडल्ट कन्वर्ट जब होता है तो एडल्ट स्टेज में ये जो है वाटर से बाहर टेरेस्ट्रियल फॉर्म में भी ये रह सकते हैं, ठीक है। इनकी ब्रीदिंग किसके द्वारा होती है? ब्रीथ बाय गिल्स से। किससे जो है ब्रीदिंग करते हैं? गिल्स से। जब ये लार्वल कंडीशन में होते हैं तो ये किससे ब्रीदिंग करेंगे? गिल्स से करेंगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि एम्फीबियंस एनिमल्स जो होते हैं उसमें जो लार्वल कंडीशन होता है या लार्वल स्टेज जो होता है वो एक्वेटिक फॉर्म में पाया जाता है, और एक्वेटिक फॉर्म में रहने वाले जो एनिमल्स हैं एम्फीबिया के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स, कहने का मतलब जो लार्वल स्टेज है वो किससे ब्रीदिंग करेगा? गिल्स से करेगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट बनेगा। तो यहाँ पर जो है एक बार फिर से हम बात कर लेते हैं, larval stage usually aquatic, larval stage जो है एक्वेटिक फॉर्म में कंप्लीट होगा एंड ब्रीथ बाय गिल्स, और ये लार्वा किस, किसके द्वारा ब्रीदिंग करेंगे? गिल्स के द्वारा करेंगे। Adult typically terrestrial and respires by lungs. Adult जो होते हैं वो टेरेस्ट्रियल फॉर्म में आ जाते हैं और रिस्पायर रिस्पायरेशन किसके द्वारा करेंगे? ये लंग्स के द्वारा करेंगे, क्योंकि टेरेस्ट्रियल फॉर्म में जो भी एनिमल्स पाए जाते हैं वो किसके द्वारा ब्रीदिंग करते हैं? लंग्स के द्वारा करते हैं। तो दूसरी लाइफ इनकी ये हो गई।
पहली लाइफ आपका यहाँ पर लार्वल स्टेज किसमें है, एक्वेटिक फॉर्म है। एडल्ट स्टेज दूसरी लाइफ, ये पहली लाइफ हो गई आपकी। एडल्ट टिपिकली टेरेस्ट्रियल कहाँ पर ही पाए जाते हैं, टेरेस्ट्रियल पे भी आ जाएंगे ये। रिस्पायर्स बाई, बाई लंग्स, और अगर टेरेस्ट्रियल फॉर्म में है तो किसके द्वारा यहाँ पर ये ब्रीथिंग करेंगे, लंग्स के द्वारा करेंगे। तो ये दूसरा, दूसरा स्टेज है लाइफ का इनका ये हो गया। तो पहला स्टेज ये हो गया, दूसरा स्टेज ये हो गया, तो इसीलिए क्या कहा गया, ये बोथ कहा गया। यानी एक्वेटिक फॉर्म लार्वल स्टेज है तो एक्वेटिक फॉर्म, अगर टेरेस्ट्रियल स्टेज है तो एडल्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगे, तब टेरेस्ट्रियल फॉर्म में आएंगे। तो दोनों जगहों पर ये रहने के लिए कैपेबल होते हैं, इसीलिए ऐसे एनिमल्स को हम एम्फीबियंस के अंतर्गत रखते हैं। ठीक है, अब अगले कैरेक्टर अगर हम बात करें तो living forms with moist glandular skin. जो लिविंग फॉर्म्स होते हैं इसमें जो है मॉइस्ट ग्लैंडुलर स्किन, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पर से आपका एक क्वेश्चन बन जाएगा कि जो एम्फीबियन एनिमल्स होते हैं उनकी स्किन कैसे होती है, ग्लैंडुलर स्किन होती है, मॉइस्ट होती है, इस चीज़ का भी आप यहाँ पर याद रखेंगे, मॉइस्ट होता है। नो एक्सटर्नल स्केल्स में कोई भी बाहरी स्केल्स जैसे फिशेज में होता है ऐसा कुछ भी नहीं पाया जाता है। ठीक है, typically two pairs of limbs, इसमें भी दो पेयर लिम्स पाए जाते हैं क्योंकि ये Tetrapoda के अंतर्गत आते हैं, इसलिए इसमें क्या होगा, टिपिकली दो two pairs of limbs nostrils पाए जाएंगे कनेक्टिंग माउथ कैविटी, जो कि नॉस्ट्रिल किससे कनेक्टेड होगा, आपके माउथ कैविटी से कनेक्टेड होगा। हार्ट यहाँ पर याद रखेंगे, जो एम्फीबियन एनिमल्स होते हैं उनके हार्ट जो होते हैं वो थ्री चैम्बर्स होते हैं एम्फीबियन। तो जो है इसमें जो हार्ट होता है वो थ्री चैम्बर्ड होता है, इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आपका है एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल यहाँ पर याद रखेंगे आप लोग। पहला एग्जाम्पल है हमारा राना, ठीक है, फ्रॉग को भी देख सकते हैं कि राना कहाँ कहाँ आप देख सकते हैं, इसको वाटर में भी बारिश के मौसम में आप देखते होंगे टर टर करते हुए आपको मैक्सिमम जगहों पर देखने को मिल जाएंगे। तो ये जो है राना है, यहाँ पर फ्रॉग की बात किया, राना ट्रीना की बात किया, यानी फ्रॉग है। ब्यूफो टोड को भी आप जो है, जो है वाटर फॉर्म में भी देख सकते हैं, एक्वेटिक फॉर्म में भी देख सकते हैं इसको, आप टेरेस्ट्रियल फॉर्म में भी इसको चलते हुए या अपने प्रे को पकड़ते हुए इनको आप देख सकते हैं। एम्बाइस्टोमा ये भी है, ये भी एक एम्फीबियन एनिमल्स है जिसे हम सैलामेंडर के नाम से जानते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पर याद रखेंगे। हो सकता है आपका जो पिछले पेपर में आपके स्नेल्स के बारे में पूछा गया तो उसमें जो है हो सकता है स्नेल को आपकी बार ना पूछा, वो पूछ करके राना के बारे में पूछ लिया कि ये एम्फीबियन एनिमल्स है कि नहीं है। ब्यूफो के बारे में पूछा जा सकता है, या फिर एम्बाइस्टोमा या फिर सैलामेंडर के बारे में भी पूछा जा सकता है कि ये जो है एम्फीबियन एनिमल्स है कि नहीं है। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम अगले क्लास की तरफ। अगला क्लास है हमारा Reptilia. अगला क्लास हमारा क्या है, Reptilia. तो चलिए Reptilia के बारे में स्टडी कर लेते हैं।
चलिए अब आपके सामने अगला क्लास है, क्लास नंबर सेकंड reptilia. बहुत ध्यान से देखिएगा इसको, ध्यान से पढ़िएगा, सुनिएगा, सिर्फ आपको सुनना है, अच्छे से सिर्फ सुनते जाइए, आपको समझ में आ जाएगा। लैटिन वर्ड के रेप्टिलिस वर्ड शब्दों से मिलकर बना हुआ है, जिसका मतलब होता है कवरिंग, जिसका मतलब क्या, क्या होता है, कवरिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है रेप्टिलिस लैटिन वर्ड के रेप्टिलिस से मिलकर बना हुआ, शब्द से मिलकर बना हुआ है, जिसका मतलब होता है कवर, यानी कि बॉडी इसकी कवर्ड होती है एक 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 स्ट्रॉन्ग जो है स्किन्स के द्वारा। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके कैरेक्टर की। तो इनको इनका जो कैरेक्टर है terrestrial and aquatic tetrapod, terrestrial form में भी है और किसमें है ये, एक्वेटिक टेट्रापोड्स के रूप में भी पाए जाएंगे। टेरेस्ट्रियल फॉर्म में भी इनको देखा जा सकता है और एक्वेटिक फॉर्म में भी देखा जा सकता है। स्किन कैसी होती है इनकी, ड्राई होती है, covered by ectodermal horny scales और स्क्यूट, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। स्किन कैसी होती है जो रेप्टाइल रेप्टाइल के अंतर्गत reptilia के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स होते हैं, इनकी स्किन कैसी होती है, ड्राई होती है, जैसे कि एम्फीबिया में आपने देखा स्मूथ होता है, स्मूथ होता है, ठीक है। उसी प्रकार से आप यहाँ पर जो है reptilia के अंतर्गत आने वाले जो एनिमल्स होते हैं, इसमें जो है कवर्ड विद एक्टोडर्मल हॉर्नी, इनका जो स्किन होगा वो एक्टोडर्मल हॉर्नी स्केल्स से कवर्ड होगा। हॉर्नी स्केल्स को हम स्क्यूट्स भी कहते हैं यहाँ पर। तो यह हमारा अगला कैरेक्टर हो गया। इसके बाद हम बात कर लेते हैं लिम्स की। तो लिम्स कितने होंगे, टिपिकली फोर होंगे इसमें, ठीक है। सभी में बोला गया कि इसमें टू पेयर्स लिम्स पाए जाते हैं, या फिर संख्या कितनी होती है इनके, चार होती है। Each with five clawed toes, सभी में कितने ए, कितने होंगे टोएज, पाँच होंगे, इसलिए इसे हम पेंटाडेक्टाइल भी कहते हैं। स्केलेटन कैसी होगी इनकी, बोनी होगी, ठीक है। स्केलेटन कैसी होगी, बोनी होगी। लिम्स कितने होंगे, चार होंगे। पेयर की अगर बात किया जाए तो two pair of limbs and five clawed toes, यानी कि हमने बात किया था कि टो इसमें जो है इस तरीके से one two three four five इस तरीके से इसमें जो है टॉयज ही पाए जाएंगे पांच, इसलिए इनको हम पेंटाडेक्टाइल भी बोलते हैं। अगले कैरेक्टर की अगर हम बात करें तो अगला कैरेक्टर है हमारा हार्ट जो है इनकम्प्लीटली फोर चैम्बर्ड होता है। जैसे कि एम्फीबिया में आपने कितने चैम्बर के यहाँ पर जो है हार्ट देखा, तो हार्ट जो इसमें आपने देखा वो थ्री चैम्बर देखा एम्फीबिया में, लेकिन reptilia में जो हार्ट होता है ये कितने चैम्बर का होता है, heart is completely sorry incompletely four chamber. Four chamber तो होते हैं बट कैसे होंगे वो, इनकम्प्लीटली होंगे। कोल्ड ब्लडेड, ठीक है, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स बोले जाएंगे। रिस्पायरेशन बाय लंग्स, रिस्पायरेशन किससे करेंगे, लंग्स के द्वारा करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर एग्जाम्पल आता है, क्योंकि एग्जाम्पल से ही आपका क्वेश्चन बनता है, आजकल एग्जाम्पल से क्वेश्चन बनते हैं, तो इसलिए एग्जाम्पल आपको याद रखना जरूरी है।
हेमीडेक्टाइलस है इसका पहला एग्जाम्पल वॉल लिजार्ड, जो कि सभी के घरों में देखा जा सकता है, चाहे कोई वो सिटी का स्टूडेंट है चाहे वो गांव का स्टूडेंट ही क्यों ना हो। तो हेमीडेक्टाइलस ये जिसको हम वॉल लिजार्ड कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा यूरोमास्टिक्स है, जिसे हम स्पाइनी टेल्ड रिचार्ड लिजार्ड कहेंगे, जिनके टेल पर जो है कुछ स्पाइंस जैसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, कटीले जैसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। यहाँ पर एक थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, तो इसको जो है ये नाजा लिखा है, ठीक है, नाजा नाजा इसको बोलते हैं, ठीक है। नाजा जिसको यहाँ जिसको हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर कोबरा है। स्फीनोडॉन, स्फीनोडॉन पंक्टाटम इसका पूरा नाम है। टाउटेरिया जिसके हम गिरगिट कहते हैं, ठीक है। क्रोकोडाइलस, क्रोकोडाइल सब सभी जानते हैं क्रोकोडाइल, यहाँ पर ये इसका साइंटिफिक नेम है, इसका ये हिंदी नेम, ठीक है, या इंग्लिश नेम है। तो यहाँ पर ये हो गया आपका क्रोकोडाइल, जिसे हम क्या कहते हैं यहाँ पर क्रोकोडाइलस। स्फिनोडॉन पंक्टाटम ये हो गया साइंटिफिक नेम, और ये टाउटेरिया इसका हिंदी नेम हो गया, ठीक है, या इंग्लिश नेम हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर याद रखेंगे कि जो रेप्टाइलिया के अंतर्गत आने वाले एनिमल्स हैं उसमें जो है हार्ट फोर चैम्बर्ड होगा, कोल्ड ब्लडेड होंगे, और रेस्पिरेशन किसके द्वारा, लंग्स के द्वारा करेंगे। और यहाँ पर एग्जाम्पल इनके बारे में यहाँ पे यहाँ पर याद रखेंगे एग्जाम्पल को। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अगला हमारा जो आ, क्लास है वो है, अगला क्लास हमारा है एव्स। तो आज की इस वीडियो में इतना ही हम पढ़ा पाएंगे आज की इस वीडियो में। तो एव्स और जो आपके मैमेलिया हैं, ठीक है, क्लास एव्स और मैमेलिया जो है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। एव्स एंड मैमेलिया इसको जो है हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में आपको एप्स और मैमेलिया के बारे में पूरी तरीके से डिटेल स्टडी करवाएंगे, क्योंकि वहां से भी आप ये एप्स और मैमेलिया से भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। जैसे कि आपने reptilia और Amphibia के बारे में पढ़ा, उसी प्रकार से एप्स और मैमेलिया भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हो सकता है आपके आने वाले एग्जाम में आपके reptilia, Amphibia, एप्स और मैमेलिया से एक एक क्वेश्चन एग्जाम्पल से रखे हुए हों। तो इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। जो भी बच्चे बीच से देख रहे हो या जो नहीं देख पाए वो Classification of chordata को स्टार्टिंग से देख लेंगे हमारी पिछली वीडियो में जा करके, इसी लिंक इसी चैनल पर जो है आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आप सारी वीडियो को एक साथ देख लेंगे तो, ठीक है। तो चलिए मेरे बच्चों आज के इस वीडियो में बस इतना है, इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में कौन सा क्लास हम आपको पढ़ाएंगे वो आपको बता भी चुके हैं, क्लास थर्ड और क्लास फोर्थ एप्स और मैमेलिया के बारे में पढ़ाएंगे, ठीक है। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो और वीडियो से कुछ चीज़ें आपको अगर समझ में आ रही हो, ठीक है, मैक्सिमम चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी, ऐसी कोई भी पॉइंट्स नहीं है जिसको हमने बताया नहीं है, ठीक है। तो अगर इस वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो, समझ में आया हो, तो प्लीज़ आप लोग लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि आपके मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों के तक ये वीडियो आपको पहुंच सके और सभी लोग के पास जो है इस वीडियो के माध्यम से उनकी भी स्टडी हो सके, ठीक है। तो इस वीडियो को जो है आप लोग लाइक करके शेयर कर दीजिए, कमेंट ज़रूर लिखिए और साथ ही साथ जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज।